हलो दोस्तों कैसे हो आप लोग मेरा नाम मैं अब्दुल और आप देख रहे हैं टॉक्वित अब्दुल यूट्यूब चैनल एलाइसी की वहर से नोटिफिकेशन आया है एक रिक्वार्मेंट है असिस्टेंट इंजीनियर की भी रिक्वार्मेंट है अब ही तक मैंने नोटिफिकेशन इसलिए कवर नहीं किया कुछ रिजन्स है वीडियो में आपको बताऊंगा इससे आपका ही बेनिफिट है और लाइक कर देना लाइक से मोटिवेशन मिलता है तीन अजार लाइक कर देना सीधा हम eligibility के बारे में बात करेंगे कौन eligible है कौन नहीं है तो यहाँ पर अगर मैं बात करूं सीधा तो AAO IT में ही यहाँ पर freshers के requirement बाकि हर जगा पर experience मांगा हुआ है जैसे कि अगर civil वाले, electrical वाले, structural, architect फिर electrical, mechanical अगर आप इन branches से belong करते हो तो problem नहीं है लेकिन तीन साल का experience मांगा हुआ है तो आप eligible नहीं हो आप video छोड़ सकते हो बस like करके जाना और अपने IT वाले दोस्तों को share कर देना क्योंकि यहाँ पर एक ही post है AAO IT जिसमें MCA, MSC और VEB Tech, Computer Engineering और IT वाले यहाँ पर apply कर सकते है तो भाई अगर eligible हो तो आगे बढ़ना, नहीं eligible हो तो कोई बात नहीं वीडियो को छोड़ सकते हो यह application 25 February को आ चुका है, इसकी last date 15th of March है अब अगर हम बात करें तो यहाँ पर IT वाले कौन सी post पर apply कर सकते हैं तो Assistant Administrative Officer उसकी AAO में IT के अंदर आप apply कर सकते हो पचास post है, अन्रिजरूट के लिए 20 है और यहाँ पर अगर आप select होते हो, तो आपको salary यहाँ पर बहुत अच्छी मिल जाएगी कुल मिला कर सारी चीज़े आपको मिला कर 57,000 per month according to class ACT के साब से मिल जाएगी अगर आपका class ACT में आपका posting होता है तो और यहाँ पर selection procedure में इन्होंने कहा है कि आपको pre exam देनी होगी, mains exam देनी होगी और उसके बाद interview होगा तो प्री exam में आपको aptitude, reasoning and English पूछा जाएगा table यहाँ पर आपको दिख रहा होगा 20-20 minutes का IBPS जैसा pattern है यहाँ पर और qualifying marks इन्होंने बता दिया result के लिए 35 में से 18, English में 30 में से 10 और quantitative period में 35 में से 18 तो हर एक exam का अलग-अलग qualifying criteria दिया हुआ है और यहाँ पर इन्होंने कहा है कि यह qualifying ऐसा नहीं कि selection के लिए fix है लेकिन जितनी vacancy है उससे 20 times को यहाँ पर mains exam के लिए call किया जाएगा और mains exam में इन्होंने कहा है यह इतना बड़ा table है reasoning ability, general knowledge, professional knowledge, insurance and financial market, awareness तो यह total नहीं पर 300 marks है हर एक exam वापस है इन्होंने 40 minutes, 20 minutes इस सरह से divide किया हुआ है हर एक में qualifying marks भी इन्होंने बता दिया है ST वालों के लिए अलग है, unresolved वालों के लिए अलग है हाँ पर mains exam में इन्होंने English language के लिए descriptive test भी रखिये जो की 25 marks की है तो mains exam काफी बढ़ी है इन्होंने कहा है, preliminary और mains को आपको यहाँ पर अच्छे से qualify करना होगा और pass करना होगा, बाद में आपका interview होगा यहाँ पर तो यह सारी चीज़े के बाद आपका selection होगा तो यह चीज़ों का खाजयानक नहीं और सबसे important इस notification में fees यहाँ पर काफी ज़्यादा है मतलब मुझे काफी ज़्यादा fees लगी 700 rupees प्लस यहाँ पर transaction fees है मतलब कि transaction plus GST मतलब यह करीब 800 rupees जितनी हो जाएगी अगर आप unreserved category से हो और OBC से हो तो बाकी SCST वालों के लिए यहाँ पर 85 rupees है प्लस transaction charge प्लस GST मतलब 150-200 के करीब होने वाले हैं इन्होंने साथ में कहा है कि अगर आप pre and mains को qualify करते हो आपको interview के लिए बुलाया जाएगा तो interview के लिए आपको railway fare reimburse कर दिया जाएगा तो इसमें कोई tension नहीं आपको जहां भी जाना होगा interview के लिए आपको railway fare मिल जाएगा नहापे exam के centers क्या होंगे वो भी में अलग से sheet में दिये हुए जो आपको description में link पे click करोगे तो अलग से sheet मिलेगी उसमें सारे centers यहाँ पे दिये हुए next important job update के वीडियो में तब तक के लिए goodbye, take care